Hello friends, welcome again to the world of maths by AMIA. So, आपने भी तर्ट तीन calculation techniques देख लिये हैं. 101, 1, 1, 0, 2, 1, 0, 3. मैं आप से चाहता हूँ कि अच्छा इस techniques को आपने दिखा है तो इसको question में भी huge कीजिए. तो question thumbnail में भी था, question अभी आपके सामने भी है. I want to please pause the video and try to solve this question. Question is, अगर किसी क्यूब आट का, किसी घनाप का length, breadth और height में change होता है, length 5.88% से change करता है, breadth 33.33% से increase करता है, और height आपका 50% से decrease करता है, तो volume में बताइए क्या change है, आपके पास 4 options भी है. I hope आपने question पढ़ा होगा, video pause किया होगा, question solve करके answer को comment में post किया होगा, या अगर आप live देख रहे हो, प्रीमियर में, तो अपने answer को भी comment में post किया होगा. तो मैं चाहता हूँ कि अब इसे solve कैसे करते हैं, तो इसमें question क्या दिया हुआ है, आपका length दिया हुआ है, breadth दिया हुआ है, height दिया हुआ है, length में 5.88% का कमी हुआ, 5.88% का मतलब होता है, 1 by 17, मैं इसको अगर आप चाहिए हैं, तो मैं मता दूँगा कि कैसे निकालते हैं, यह 1 by 17 है, यह 16 by 17, अब चाहते हो कि percentage equivalent भी आपको पता हो, तो प्लीज comment कर दिया कि नहीं, मुझको यह भी जानना है, यही मैं चाहता हूँ कि techniques में काम करें, breadth हापका 33.33% से increase किया, जो कि होता है 1 by 3 से increase किया, तो 4 by 3, हम multiply करते है, height 50% से decrease किया, जो कि होता है 1 by 2, decrease होके 1 by 2 ह होगा, यही मेरा volume का change होगा, हम simplify करने के पक्ष में नहीं होता हूँ मैं, तो यह कितना हो गया, 64, और यह कितना हो गया, 102, मतलब 102 से 64 हो गया, कमी हो गया, मतलब हम लोग हो गया, क्या less, कितना less हो गया, 38 upon 102 into 100, इसको मैं का solve कर दूं, तो answer आ जाएगा, अब यह तो हमने discuss कि है न, इस 100 को मैं हटा रहा हूँ, यहाँ पर हम करेंगे double dash, double dash, बात में 100 multiply करेंगे, 102, 100 से 2 जादा है, तो 2 यहाँ पर गटा देंगे, तो हो जाएगा कितना 36, 2 multiply करेंगे, तो यह आपका हो जाएगा 16, और यह हो जाएगा 7, और 76, और 200 से गटा देंगे, तो यह कितना 37, 24 into 100, जो कि approximately 37, 24%, अंसर इससे हमेशा ज़्यादा आएगा, क्योंकि next term गी carry forward देता है, तो अब options में देखिए, कौन सा ज़्यादा है 37, 24% से, तो only एक option ज़्यादा है, जो कि value कितना है, 37, 25% और वही मेरा अंसर है, तो हमने जो अभी तक सिखा है, उस पर बहुत सारे questions create हो तो this one is one of the example, कि आप करो, आप try करो, उसे 100 के पास लाने का, उसके solve कर दीजे, अंसर दिखेगा, तो होब ये clear है, तो आप बताइएगा, कि आपको और techniques का मतलब, और maths के diff concept चाहिए, और आपको क्या percentage equivalent का भी अच्छा एक तरीका चाहिए देखने का, पर इस आप ये question दिख अगर आप चाहते हैं कि मैंने ये क्या किया, आप comment में पोस्ट कीजिएगा, उसको आप solve कर दीए, जो हमने पढ़ाई की है, और जो आगे हम पढ़ते रहेंगे, तो answer of this question is nothing but 37.25% as per option, approximation में मैं 37.24 से थोड़ा से ज़ाज़ जाओंगा, और एक ही answer मेरा सही है, तो answer of this question is nothing but 37 7.25%, so this one is all about the usage of जो हमने अभी तक बढ़ा है, बाकि अगर आपको और extra चाहिए, तो प्रीज आप बताते रहेंगे, तो God bless you, happy learning and bye-bye.